लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
अद्भुत अदम्य साहस की परिभाषा है, ये मिटती मानवता की एक आशा है, ये सृष्टि की शक्ति का वरदान है, ये अवतार नहीं है, ये इंसान है। शक्तिमान, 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 ये आत्मशक्ति है, दुनिया बदल सकती है, फूलों में ढल सकती है, शोलों से जल सकती है। होता है जब आदमी को अपना ज्ञान, कहलाया वो शक्तिमान, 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 शक्तिमान।
आप हमारे साथ आइए ना, मैं आपको घर छोड़ देता हूं। आइए।
जी
हाँ, it's a good idea Gangadhar.
अब
वैसे भी कुमार जी आपसे बहुत दिनों से मिलना चाहते थे और रास्ते में बात भी हो जाएगी।
अब अब जी पर मैं तो वो यो, यो, अब अब
जी जी कुछ नहीं, चलिए आप चलिए ना, चलिए ना प्लीज, आइए
आइए ना प्लीज।
अब ये यहाँ
बैठिए। आप बैठिए तो बैठिए ना।
आ, लेकिन मगर किंतु परंतु ठीक है बैठ जाते हैं।
हाँ बाबा यहाँ बैठिए।
अब आप आप भी बैठ जाइए।
अब देखता हूं थोड़ी देर बाद शहर में आने वाले आफत के समय तुम गंगाधर से शक्तिमान कैसे बनते हो। चलो ड्राइवर। ये देखिए गंगाधर जी, ये है मेरा कंट्री क्लब। कैसा लगा आपको?
अच्छा है परंतु अति दूर है। आते आते तीन चार घंटे बीत गए। दोपहर शाम की वेला में बदली और शाम कब की रात बन गई।
यहां तो रात को ही रौनक होती है गंगाधर जी।
हालांकि शहर की भीड़ भाड़ से बचने के लिए शहर से दूर मैंने इस क्लब को बनवाया, क्योंकि मुझे भीड़ भाड़ पसंद नहीं है। पर अब देखिए ना कि शहर खुद इसके पीछे पीछे चला आया है। <laughs>
सुंदर बन पड़ा है, अत्यंत सुंदर है।
हम्म,
परंतु यहाँ पर तो लोग तैरने के लिए आते होंगे ना?
हाँ जी।
क्या आप लोग भी तो हमें वो वो वो, वो तैरने के लिए तो नहीं ले आए ना?
अरे नहीं नहीं।
देखिए देखिए, हमें हमें तैरने से बहुत भय लगता है। हम जब एक बार बाल्यावस्था में पानी में कूद पड़े थे ना, तो बड़ी मुश्किल से पूरा घर पूरा मोहल्ला में बाहर निकालने को आया था। हम तो डूबने वाले थे। देखिए हम ऐसा करते हैं, हम चलते।
अरे रे,
अरे कहाँ? अरे रुकिए तो सही। अरे
अब वो वो घर जाएंगे ना, अब वो अब यहाँ से जब हम पहुंचेंगे तो बहुत देर हो चुकी होगी। अब तो जानती है देवी जी कि हम तो घर में अकेले ही रहते और खुद ही खाना पकाते। अब हम यहाँ से अभी भी निकले हैं तो जाते जाते कम से कम तीन चार घंटे तो हो ही जाएंगे। कब हम घर पहुंचेंगे, कब खाना पकाएंगे, कब सोएंगे? हाँ आप ही बताइए ना इनको।
अब
आप खाना यहां खाएंगे और घर जाकर सिर्फ सोएंगे।
जी खाना यहाँ?
जी हाँ, आज आप दोनों मेरे विशेष मेहमान हैं, इसलिए मैं आप लोगों को खाना खाए बगैर जाने नहीं दूंगा।
अब वो अब,
नहीं, आप खाना यहीं खाएंगे। आइए हम लोग वहां बैठते हैं।
अब लेकिन
आइए गीता जी प्लीज, आइए आइए प्लीज,
चलिए।
अब खाना तो घर में खाना चाहिए।
बैठिए प्लीज।
Welcome sir.
नमस्ते।
नमस्ते।
हाँ तो गंगाधर जी, आप कह रहे थे कि आप अभी तक कुंवारे हैं।
जी हाँ, बचपन से ही कुंवारे हैं।
<laughs> सर ऑर्डर प्लेस करेंगे?
गीता जी ये मेनू कार्ड लीजिए और आप सिलेक्ट कीजिए प्लीज।
कुमार जी, आप यहाँ के मालिक हैं, आपको पता होगा यहाँ क्या अच्छी चीज मिलती है। आप ही ऑर्डर कर दीजिए ना। क्यों गंगाधर?
जी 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 जी, परंतु खाना सिर्फ शाकाहारी होना चाहिए। हाँ, क्योंकि शाकाहारी भोजन ही मनुष्य शरीर के लिए सर्वथा अति उत्तम है।
गंगाधर जी आप घबराइए मत, वैसे ही मेरा क्लब शाकाहारी खाने के लिए काफी फेमस है और आज हम सब भी शाकाहारी खाना ही खाएंगे।
ऐसा? तब तो बड़ा मजा आएगा, बड़ा मजा आएगा।
सुनो, आज क्लब में जो स्पेशल शाकाहारी खाना बना है वही लेकर आओ।
जी और साथ में वो हरी हरी सब्जियों वाला सलाद भी लेकर आना, पूरी प्लेट भर के।
जी हाँ, ले आता हूँ।
हरी हरी सब्जियां।
हाँ तो गंगाधर जी आप कह रहे थे कि आप बचपन से कुंवारे हैं,
जी हाँ, शत प्रतिशत। और जी हम ही क्यों, जो कुंवारा होता है वो बचपन से ही कुंवारा होता है। <laughs>
लेकिन आप कुंवारे क्यों हैं? आ, मेरा मतलब है कि आपने अभी तक शादी क्यों नहीं की?
अब वो आ, आ, <laughs>
अब इनकी शादी ना करने वाली बात मेरी भी समझ में नहीं आती मिस्टर कुमार।
आपको पता है मिस्टर कुमार, एक लड़की इन्हें पसंद करती है, इनसे शादी भी करना चाहती है, ये भी उसे पसंद करते हैं, लेकिन ना जाने क्यों उससे शादी करने के लिए तैयार नहीं है ये।
कहीं इनके सामने भी शक्तिमान की तरह कोई मजबूरी तो नहीं? जैसे शक्तिमान आपको चाहने के बावजूद भी आपसे शादी करने को तैयार नहीं, लेकिन गीता जी, शक्तिमान ने एक बार फिर प्रकृति से द्रोह करके आपको जिंदा कर दिया है। उसके बावजूद भी उसकी सारी शक्तियां उसके पास है। फिर अब तो उसे आपसे शादी करने को तैयार हो जाना चाहिए।
जी, शक्तिमान भैया को शादी के लिए तैयार हो जाना चाहिए? ये क्या कह रहे हैं देवी जी?
अब वो
तो क्या गंगाधर जी को भी नहीं पता इस बारे में? I am sorry Geeta ji, I am really very sorry. मैंने आपसे वादा किया था कि मैं कभी किसी को इस बात के बारे में नहीं बताऊंगा। मुझे ऐसा लगा कि गंगाधर जी को आपकी सारी बातें बताऊंगी।
जी हमको नहीं पता। अब परंतु जब आपको इन्होंने कहा था कि आप हमें ये बात न बताएं, तो फिर आपको ये बात छेड़ने की क्या आवश्यकता थी? अब देवी जी भी हमसे बात छिपाने लगी तो कोई बात नहीं।
Geeta ji, I am sorry, I am I am really very very sorry.
अब अब छोड़िए कुमार साहब, अब आप ये बताइए कि आपने विवाह क्यों नहीं किया अभी तक?
<laughs> बस यूं ही। वैसे मेरे सामने शक्तिमान या आपके जैसी कोई मजबूरी नहीं है। मैं तो जब चाहूं तब शादी कर सकता हूं और शायद बहुत जल्द कर भी लूं। लीजिए, बस अब खाना भी थोड़ी देर में आने वाला है। आप दोनों बातें कीजिए, मैं बस दो मिनट में आता हूं। Excuse me. <laughs>
आपको मिस्टर कुमार को सारी बात बताने की क्या आवश्यकता थी?
वो मेरा दोस्त बन चुका है और अपने दोस्त को मुझे क्या बताना चाहिए और क्या नहीं, ये मुझे किसी से पूछने की जरूरत नहीं है, ओके? और घबराओ मत, मैंने उसे सिर्फ शक्तिमान के बारे में बताया है। तुम्हारे, मेरा मतलब है गंगाधर के बारे में मैंने कुछ नहीं बताया मिस्टर कुमार को।
यस,
डॉक्टर जैकॉल, लाइटमैन को भेजने का वक्त आ गया है।
पावर। <laughs> कहां भेजना है उसे?
शहर के उत्तरी छोर में कंट्री क्लब में, मगर इसी वक्त।
ओ, पहुंच जाएगा, बिल्कुल पहुंच जाएगा। लेकिन तुम वहां क्यों भेजना चाहते हो उसे?
इस समय कोई सवाल नहीं डॉक्टर जैकॉल, मैं जितना कह रहा हूं उतना ही करो।
Hello hello, power! The great शैतान साइंटिस्ट डॉक्टर जैकॉल को किसी का ऑर्डर सुनने की आदत नहीं है। लेकिन ठीक है, एक बार शक्तिमान को खत्म हो जाने दो, फिर मैं इसे भी देख लूंगा। लाइटमैन, अब वक्त आ गया है शक्तिमान को खत्म करने का। <laughs> पावर।
अरे आप लोगों ने खाना शुरू नहीं किया?
अरे बस आप ही की प्रतीक्षा कर रहे थे, वरना भूख के मारे तो हमारे पेट में चू, चूहे इस कदर कूद रहे हैं, इस कदर कूद रहे हैं कि हमें थोड़ी देर हमने खाना नहीं खाया ना तो पेट से निकलकर मुंह के रास्ते बाहर आ जाएंगे वो। हम खाना शुरू कर देते बस।
<laughs> आप भी लीजिए।
इतनी लाइट? अरे कैंडल लाइट डिनर के बारे में तो सुना था हमने, पर आप लोग इतनी लाइट जलाकर खाना खाते हैं?
नहीं, मुझे भी पता नहीं हो क्या रहा है। अरे गंगाधर जी, ये ये क्या हो रहा है?
मुझे जाना होगा, मगर इसने मेरा हाथ पकड़ा हुआ है।
क्या हो रहा है ये?
गंगाधर, गंगाधर, उस बच्चे को बचाओ गंगाधर प्लीज, जल्दी।
अरे अरे गंगाधर जी, सुनिए मेरी बात।
आ, एक मिनट कुमार जी, आ, आप वहां देखिए ना, वो क्या चीज है।
गंगाधर जी, गीता,
अरे अरे एक, अरे मेरा बेटा, मेरा बेटा, हाँ मेरे बच्चे, हाँ मेरे बच्चे।
गंगाधर बच्चे को देकर कहां चला गया?
शक्तिमान आ गया, शक्तिमान आ गया, शक्तिमान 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 आ गया, शक्तिमान आ गया, शक्तिमान आ गया,
शक्तिमान आ गया, शक्तिमान
शक्तिमान आ गया, चलो चलो शक्तिमान।
तो गंगाधर के जाते ही शक्तिमान यहां आ गया।
ये तो पूरी तरह सूर्य की ऊर्जा से बना हुआ लगता है और इसकी ऊर्जा से मेरे अंदर की ऊर्जा भी बढ़ रही है। ये अपनी ऊर्जा से मेरे शरीर की ऊष्मा बढ़ा रहा है। मुझे कैसे भी इसे रोकना होगा। मुझे इसे मिटाने के लिए इसकी सारी ऊर्जा को खींचना होगा अपने अंदर।
अरे वाह, शक्तिमान ने बचा लिया, शक्तिमान ने उसको तो मार डाला। अरे शक्तिमान ने तो हमें बचा लिया।
शक्तिमान ने बचा लिया हम सबको। सचमुच कितना भयंकर था वो।
उसका आतंक तो खत्म हुआ, मगर उसकी ऊर्जा को मैं मैं अपने अंदर ज्यादा देर तक संभाल नहीं पाऊंगा। मेरे अंदर ऊष्मा बढ़ रही है, मुझे इस ऊर्जा को कहीं कहीं निकालना होगा, निकालना होगा।
यस साहेब।
डॉक्टर जेकॉल, तुम्हारा LIGHTMAN खत्म हो गया। क्या? हाँ, शक्तिमान ने उसे खत्म कर दिया। Hello hello hello.
नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। LIGHTMAN को शक्तिमान खत्म नहीं कर सकता है। नहीं, ओ, शक्तिमान, कोई बात नहीं, तूने मेरा एक आविष्कार खत्म कर दिया है शक्तिमान, लेकिन डॉक्टर जैकॉल अभी जिंदा है। डॉक्टर जैकॉल के जिंदा होने का मतलब है एक और कोशिश, तेरी मौत की एक और कोशिश। शक्तिमान।
geeta जी,
मिस्टर कुमार, कहाँ चले गए थे आप? हाँ,
आ, पर शक्तिमान को बिना कुछ बताए चला गया। geeta जी, आपको शक्तिमान से उस शैतान के बारे में पूछना तो चाहिए था।
कैसे पूछती? इससे पहले कि मैं कुछ पूछती वो चला गया ना मिस्टर कुमार।
<laughs> अब देखिए ना, गंगाधर भी कहीं दिखाई नहीं दे रहा है। शक्तिमान के आने से पहले से वो गायब है, पता नहीं कहाँ चला गया।
आप उसे छोड़िए, वो सबसे बड़ा डरपोक है। हाँ, यस,
डरपोक? पर वो तो आपके साथ मिलकर शक्तिमान की न्यूज लाया करता था।
मेरे साथ मिलकर न्यूज लाया करता था। शक्तिमान की न्यूज तो मैं लाया करती थी। वो फोटोग्राफर के तौर पर मेरे साथ काम करता था ना, इसलिए मैं उसका नाम अपने नाम के साथ जोड़ देती थी बस।
ओ, इसका मतलब ये है कि जब भी शक्तिमान आपके साथ होता था उस वक्त गंगाधर भी आपके साथ होता था।
अब, हाँ, ऑफ कोर्स। अरे एक बार तो उसने मेरा और शक्तिमान का फोटोग्राफ साथ में खींचा था। हाँ, लेकिन आप ये सब क्यों पूछ रहे हैं?
आ, बस यूं ही। <laughs> अब देखिए ना, गंगाधर अब भी कहीं दिखाई नहीं दे रहा, पता नहीं कहां चला गया।
आप छोड़िए ना मिस्टर कुमार, मैंने आपसे कहा ना वो सबसे बड़ा डरपोक है। अरे कहीं डरकर छुप गया होगा। उसकी हमेशा की आदत है, हमेशा की आदत। जैसे मुसीबत आई नहीं कि छुप गया वो। हाँ।
हाँ, शक्तिमान बनने के लिए उसका छुपना तो जरूरी है ना। नहीं geeta जी, जिस तरह से गंगाधर उस बच्चे को बचाने के लिए दौड़ा था, मुझे नहीं लगता कि वो कोई डरपोक आदमी है।
अ, अ,
इसका मतलब डॉक्टर जैकॉल का शक बिल्कुल सही है, ये गंगाधर ही शक्तिमान है।
उस शैतान की ऊर्जा को तो मैंने अपने अंदर समा लिया है, मगर इस ऊर्जा से मेरे अंदर की ऊर्जा इतनी बढ़ गई है कि मैं इस बढ़ी हुई ऊर्जा को संभाल नहीं पा रहा हूं। मेरा तापमान बढ़ रहा है। नहीं, मैं इस ऊष्मा को संभाल नहीं पा रहा हूं। लेकिन मैं क्या करूं? अगर मैं उस ऊर्जा को बाहर निकाल दूंगा तो वो वो शैतान फिर से जिंदा हो जाएगा।
अंधेरा कायम रहेगा, अंधेरा कायम रहेगा, मिट जाएगा अंधेरे का दुश्मन शक्तिमान। देखा, देखा तूने अंधेरे से टकराने का अंजाम। शक्तिमान, तू रोशनी का नुमाइंदा था। देख, देख आज मेरे ही एक नुमाइंदे ने इस रोशनी को तेरी मौत का सामान बना दिया। तू खुद मिट जाएगा, मिट जाएगा शक्तिमान।
नहीं, नहीं, आह, आह, मेरे अंदर की ऊष्मा बढ़ती जा रही है, शरीर का तापमान बढ़ता जा रहा है। मुझे कुछ करना होगा, मुझे कुछ करना होगा। आह, ओह, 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 ओह,
शक्तिमान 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 होता है जब आदमी को अपना ज्ञान, कहलाया वो शक्तिमान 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 शक्तिमान।